आपको क्या लगता है कि जो Mutual Fund है वो आपको वेल्दी बना सकता है, जो Mutual Fund है वो आपकी रिटायरमेंट को सपोर्ट कर सकता है, जो Mutual Fund है वो आपके बच्चे के एजुकेशन को सपोर्ट कर सकता है? अगर ये सारी चीजें आप सोच रहे हो, कुछ हद तक आप गलत हो। क्या चीजें आपको सैक्रिफाइस करनी पड़ेंगी और उसके बदले आपको क्या पैसा मिलने वाला है, ये डिस्कस करेंगे। और Mutual Fund की जो कमियां हैं जिसके बारे में ज्यादातर लोग डिस्कस नहीं करते, वो भी मैं आपके सामने निकाल करके लेके आऊंगा। और उसी के साथ साथ हम सॉल्यूशन पे भी फोकस करेंगे कि आप ऐसा क्या कर सकते हो जिससे वो जो कमियां हैं आप उसको ओवरकम कर पाओ। मेरा नाम है abhishek_upadhyay, आप देख रहे हो CoffeeThinkers। शुरू करते हैं अपनी वीडियो। एक एवरेज इंडियन का मैंने इन्वेस्टिंग अमाउंट सेलेक्ट करा हुआ है जो कि है 15,000 की मंथली एसआईपी। मैंने एक्सपेक्ट करा है कि वो बेस्ट रिटर्न निकाल के लेकर के आने वाला है Mutual Fund के, और मिड कैप और स्मॉल कैप के जो बेस्ट रिटर्न है वो 16% के आसपास दिखते हैं। वहीं पे मैंने सोचा है कि ये जो बंदा है ये 15,000 रुपए 20 साल तक लगातार इन्वेस्ट करने वाला है। मैंने यहाँ पे स्टेप अप नहीं दिया, लमसम नहीं लिया, चीजों को सिंपल करने के लिए। वहीं पे अगर आप देखोगे मैंने यहाँ पे 6% इन्फ्लेशन भी कंसिडर करा है, because महंगाई भी हमारी धीरे-धीरे बढ़ती जाती है पैरेलली, और ये थोड़ी दिक्कत होती है, इसको ज्यादातर लोग कंसिडर नहीं करते क्योंकि रियल अमाउंट आपका इन्फ्लेशन के बाद ही आने वाला है। अगर आप अब देखोगे तो आपने जो इन्वेस्ट करा है पैसा वो 36 लाख रुपए आपने इन्वेस्ट कर दिए हैं नेक्स्ट 20 साल के अंदर। जो इंटरेस्ट आपको मिला है वो 67 लाख रुपए के आसपास मिला है, और जो आपका रियल अमाउंट बनता है जो कि आज की डेट में बनता है, अगर आप 20 साल पहले इन्वेस्ट करना शुरू करते, वो बनता आपका 1 करोड़ 3 लाख रुपए के आसपास। यहीं पे अगर मैं इन्फ्लेशन हटा दूंगा तो आपको बड़ी खुशी होने वाली है कि 2.5 करोड़ के आसपास मेरा पैसा बन गया, मेरी तो जिंदगी बन गई। लेकिन रियल टर्म में आपका बना है पैसा 1 करोड़ के आसपास। अब ये जो 1 करोड़ आपका पैसा बना, इसके ऊपर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भी लगेगा। मैं स्ट्रेट रख रहा हूं, सिंपल रख रहा हूं, तो मैं मान लेता हूं 10% का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन लगेगा और 1 लाख रुपए तक आपका long term capital gain free है। तो मैं ये मान लेता हूं 1 करोड़ 2 लाख रुपए पे आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन रखने वाला है। सेकंड, जब आपने ये सारी चीजें निकाल दी तो जो आपके पास ऑन एन एवरेज पैसा आएगा वो आपके पास करीबन करीबन 92-93 लाख रुपीस के आसपास आने वाला है 20 साल के बाद। अब 20 साल के बाद मैं मान लेता हूं जो आपकी एज है वो 50 साल हो चुकी है। 50 साल के बाद भी आपको कम से कम 30 साल जीना है, मैं 70 साल की एक्सपेक्टेशन लाइफ मान लेता हूं। तो क्या 99 लाख रुपए आपके नेक्स्ट 30 साल को सर्वाइव कर पाएंगे? ये कुछ केसेस में अच्छा होने वाला है, कुछ केसेस में हो सकता है आप सर्वाइव कर जाओ। अगर आप एक नॉर्मल जिंदगी जी रहे हो, आपके कोई बहुत बड़े एक्सपेंसेस नहीं है, अगर आप कोई भी इंटरनेशनल ट्रिप नहीं मारना चाहते, अगर आप बच्चों को कोई भी एक्स्ट्रा गिफ्ट नहीं देना चाहते, अगर आप बच्चों को कोई घर गिफ्ट नहीं करना चाहते, अगर आप बच्चे की एजुकेशन पे एक नॉर्मल अमाउंट खर्च करना चाहते हो, अगर आपका एक लाइफस्टाइल ये है और यही आप एक्सपेक्ट कर रहे हो आने वाले टाइम पे अपने से, तो डेफिनेटली आप इससे अपनी जिंदगी को सस्टेन कर सकते हो, इससे अपनी जिंदगी एक डिसेंट लेवल पर जी सकते हो। लेकिन अगर आपकी उम्मीद ये थी कि 20 साल के बाद मुझे कुछ ऐसा मिलने वाला है जिससे मेरी जिंदगी बदल जाएगी, तो मेरे हिसाब से ये चीज आपके लिए गलत होने वाली है, because ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला।
Mutual fund के अंदर जो रिटर्न बनते हैं वो एक डिसेंट रिटर्न बनते हैं, वो कभी भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न नहीं बन सकते। इसके पीछे जो मेजर रीजन आपको दिखेगा कि जब भी आप किसी Mutual Fund के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो आपको मिनिमम 40 कंपनियों के आसपास मिलता है किसी भी स्मॉल कैप, लार्ज कैप या फिर मिड कैप के Mutual Fund के अंदर। वहीं पे मैक्सिमम के अंदर आपको 200 कंपनियों तक भी जाते हुए दिखेगा, जैसे मुझे निपॉन इंडिया स्मॉल कैप में दिखता है। तो अगर आपने 200 कंपनियों के अंदर अपना पूरा का पूरा पैसा लगा दिया या 50 कंपनियों के अंदर पूरा का पूरा पैसा लगा दिया, तो आपको क्या लगता है आप कब तक मार्केट को आउट परफॉर्म कर सकते हो? आप मार्केट को आउट परफॉर्म एक बार, दो बार, दस बार कर सकते हो। लगातार 20 साल तक मार्केट को अच्छे मार्जिन से आउट परफॉर्म करना ये बहुत ज्यादा मुश्किल बात है। तो इसी वजह से जो on an average long term के रिटर्न होते हैं Mutual Fund के, वो 16 से 17% इन बेस्ट के सिनेरियो अगर आपने बहुत ही हाई रिस्क लिया है तब आपको दिखता है। इसीलिए आप जब भी लाइफ टाइम के रिटर्न देखोगे तो किसी के 17-18% से ज्यादा के नहीं दिखते। तो इससे ये तो समझ आ गया कि 17-18% के रिटर्न मिल सकते हैं और ऑन एन एवरेज ये हमारे सॉल्यूशन है कि इतने पैसे मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूं। इसके दो सॉल्यूशन है कि आप इस पैसों को कैसे बढ़ा सकते हो। जो पहला सॉल्यूशन आपको दिखने वाला है वो है टाइम पीरियड। अगर आपने अपने यंग एज में इन्वेस्टिंग शुरू करी है और एक डिसेंट अमाउंट से शुरू करी है 15,000 से, और आप इसी टाइम पीरियड को 30 साल के लिए बढ़ा दो तो आपको क्या रिटर्न मिलते हैं मैं वो दिखाता हूं। आपने सेम ही चीज करी हुई है, सारी की सारी, कुछ भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं करा है, सेम चीज आपको दिखेगी। अब यहाँ पे बस 20 साल से 30 साल हो चुका है और जो आपका मैच्योरिटी अमाउंट पड़ गया है वो बन चुका है इस समय पे 10 करोड़ के आसपास। और यहीं पे अगर मैं इन्फ्लेशन लगा दूंगा तो रियल टर्म के अंदर आपका जो पैसा बन रहा है वो बन रहा है 2 करोड़ या 3 करोड़ के आसपास। तो आपको क्या लगता है कि 10 करोड़ के बाद इतना सारा पैसा इन्फ्लेशन में चला जाता है? डेफिनेटली भाई इतना सारा पैसा इन्फ्लेशन के अंदर चला जाता है। अब ये पहला तरीका है कि आप इन्वेस्टिंग जल्दी करो और लंबे समय तक इन्वेस्ट करते रहो, अपने आप को काटते रहो, पीटते रहो और सेविंग कर करके जो भी थोड़ा बहुत पैसा आ रहा है उसको लगातार इन्वेस्ट करते रहो। लेकिन आपको अब लंबे समय तक इन्वेस्ट करना पड़ेगा, लंबे समय तक आपको अपनी इच्छा मारनी पड़ेगी ताकि आप 3 करोड़ रियल टर्म के अंदर बैठे रहो और इससे आप अपनी जो चीजें हैं वो पूरी कर पाओगे। अब इसका दूसरा तरीका है, उसके अंदर आपने अमाउंट बढ़ा दिया, आपने बहुत मेहनत करी, आपने थोड़ा ज्यादा पैसा सेव करा इनिशियल लेवल पे और आपने बोला कि मैं 20 साल तक इन्वेस्ट करूंगा पच्चीस हजार रुपए के आसपास और टाइम पीरियड सेम है। जब मैं इन्फ्लेशन हटा दूंगा अपना तो आपके पास जो ऑलमोस्ट पैसा आने वाला है वो आने वाला है 1 करोड़ 70 लाख रुपए के आसपास। तो अगर आप देखोगे अभी भी 1 करोड़ का डिफरेंस आपको दिख रहा है। वहीं पे अगर आप ये बोलते हो कि मैं थोड़े टाइम के लिए ये पैसा होल्ड कर लूंगा, बहुत ज्यादा पैसा नहीं डालता, तो नेक्स्ट 4 से 5 साल के अंदर आप आराम से 3 करोड़ के आसपास पहुंच जाओगे। तो अगर आपका टारगेट 3 करोड़ के आसपास है तो या तो आपको पैसा बढ़ाना पड़ेगा या फिर आपको टाइम बढ़ाना पड़ेगा stock market के अंदर निवेश करते हुए। इसके बीच में आप कंपाउंडिंग बिल्कुल भी नहीं भूल सकते। अगर आपने कंपाउंडिंग में एक भी गलती करी कि आपने पैसा निकाल लिया मार्केट से या मार्केट गिर गई, आप डर गए, आपने पैसा निकाल लिया, ज्यादा लॉसेस बुक कर लिए, तो ये पूरी की पूरी जो कैलकुलेशन है इधर उधर हो सकती है, क्योंकि ये हैप्पी फ्लो है, ये बेस्ट केस कंडीशन मैंने आपको दिखाई हुई है बिकॉज ये चार्ट है, ये रियल लाइफ नहीं है। अब यहाँ पे दोनों कंडीशनों में कुछ दिक्कतें भी हैं। पहली दिक्कत है, आप बोलोगे भाई मैं इतना पैसा जमा करते करते तो बूढ़ा हो जाऊंगा, मैं उस पैसे को एंजॉय कब करूंगा। डेफिनेटली ये अच्छी बात है क्योंकि आपको अपनी यंग एज में पैसा जमा करना है। अगर आपकी एज ज्यादा बढ़ गई तो आप एंजॉय नहीं कर पाओगे।
सेकंड दिक्कत ये आएगी कि आप ये बोलोगे कि भाई दूसरे कंडीशन के अंदर इतना पैसा मैं लेकर के ही कहाँ से आऊँ, क्योंकि जो मेरी सैलरी है वही पच्चीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार के आसपास है। अगर मैं पच्चीस हजार के आसपास इन्वेस्टिंग कर दूंगा बीस साल तक की, क्योंकि कमिटमेंट मांग रहे हो आप, तो फिर यहाँ पे दिक्कत होगी। बिल्कुल, ये भी एक बहुत बड़ी दिक्कत है because बी पच्चीस हजार की एसआईपी हर किसी के बस की बात नहीं है और ये टोटली फाइन है because हम इंडियन में हैं और यहाँ पे जो अर्निंग है वो ज्यादातर लोगों की कम है। इसका एक तीसरा तरीका आता है कि आप जल्दी से जल्दी स्टेप अप शुरू कर दो और लमसम शुरू कर दो, तो चांसेस हैं कि आप सेम अमाउंट के साथ भी दो करोड़ के आसपास पहुंच जाओगे, फिर भी तीन करोड़ होना मुश्किल है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे if and else होते हैं। और इन सबसे ज्यादा आसान तरीका और मुश्किल तरीका सेम ही तरीका है क्योंकि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं और जितनी जल्दी आप ये चीज सीखना शुरू करोगे शायद आप उससे ज्यादा जल्दी पैसा बना पाओगे, वो है डायरेक्ट इन्वेस्टिंग। इसके पीछे रीजन क्या है? जैसे मैंने आपको थोड़े देर पहले कंफर्म करा कि जो एक Mutual Fund होता है वो आपको चालीस या पचास कंपनियों के अंदर निवेश करने पे मजबूर कर देता है क्योंकि वो बास्केट ऑफ स्टॉक है। अगर आप डायरेक्टली इन्वेस्ट करना सीख जाते हो stock market के अंदर तो आप कितनी कंपनियां पिक करोगे? एक बेस्ट पोर्टफोलियो के अंदर पंद्रह से बीस कंपनियां होती हैं। तो अगर आप Mutual Fund से कंपेयर करोगे तो जो आपका पोर्टफोलियो है वो ऑलरेडी कॉन्सेंट्रेटेड है। इस केस के अंदर आप अच्छे लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक को एनालाइज कर सकते हो। तो अगर आप डायरेक्ट इन्वेस्टिंग करते हो और आपकी कंपनियां कम है तो यहाँ पे जो रिटर्न होते हैं डायरेक्ट इन्वेस्टिंग में वो ज्यादातर केसेस में देखे गए हैं बीस से बाईस परसेंट के सी ए जी आर तक भी चले जाते हैं। ये उस केस की बात कर रहा हूं जो वेल नोन ब्रांड है जिन्होंने अच्छे पैसे बना करके दिए हैं अपने इन्वेस्टर को, वो लगातार आगे भी बना करके दे सकते हैं because हमारी ग्रोइंग इकोनॉमी है। तो अगर आपको ज्यादा पैसा बनाना है, जल्दी पैसा बनाना है, तो सबसे पहला स्टेप आपका होने वाला है कि जो आप एसआईपी कर रहे हो वो करते रहो, because SIP एक अच्छी चीज है, एक आपको हेल्प करती है फाइनेंशियली ग्रो करने में। लेकिन उसी के साथ-साथ जो एक बेटर अप्रोच होने वाली है वो ये है कि आप डायरेक्ट इन्वेस्टिंग सीखो। डायरेक्ट इन्वेस्टिंग आपको बहुत हेल्प करने वाली है। पहली चीज, आपको टैक्स हार्वेस्टिंग में हेल्प हो सकती है कि आप कैसे टैक्स बचा सकते हो। दूसरा बेनिफिट, जो आपका एक्सपेंस रेशियो है जो कि आप हर साल पे करते हो Mutual Fund को एक परसेंट के आसपास, वो भी चीज आपकी कम हो जाएगी। तीसरी चीज, जब भी आप इन्वेस्ट कर दोगे stock market के अंदर तो आपको पता है कि पंद्रह बीस कंपनियां हैं और मेरी जिम्मेदारी है, मैं देख लूंगा, मैं पोर्टफोलियो चयन कर लूंगा। वहीं पे जब आप अपना पैसा दूसरे Mutual Fund मैनेजर को दे देते हो तो वो आपके बिहाफ पे इन्वेस्ट करता है, लेकिन वो उतना रिस्क नहीं ले सकता जितना आपको लेना चाहिए। तो अगर आप एक वेल डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाते हो जिस, जिसके अंदर large cap, mid cap, small category के स्टॉक्स होते हैं, तो वो जो स्टॉक है वो ज्यादातर केसेस में Mutual Fund को आउट परफॉर्म करते हुए मिलेंगे लॉन्ग टर्म के अंदर। शॉर्ट टर्म में हो सकता है थोड़ी बहुत प्रॉब्लम देखने को मिले। यहीं पे जो एक मेजर रिस्क आता है, आपकी जो कंपनी है जिसमें आपने इन्वेस्ट करा हुआ है वहां पे ये दिक्कत आ सकती है कि वो कंपनी ही बंद हो जाए। Mutual Fund में चालीस कंपनियां होती हैं जिसके अंदर अगर दो चार बंद हो भी गई तो कोई मेजर दिक्कत नहीं आती, लेकिन अगर आपके पोर्टफोलियो में पंद्रह कंपनियां हैं, दो तीन बंद हो भी गई तो भी एक दिक्कत आपको देखने को मिल सकती है क्योंकि जो आपका पैसा है वो जीरो भी हो सकता है। तो इसी वजह से जब भी आप डायरेक्ट इन्वेस्टिंग में जाते हो तो आपको थोड़ी बहुत चीजें सीखनी पड़ती हैं। लेकिन एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं मैं आपको, जब भी आप डायरेक्ट इन्वेस्टिंग में जाते हो, जब भी आप Mutual Fund के थ्रू जाते हो, आपको 100% टाइम कभी सच होना ही नहीं पड़ता, 100% टाइम आपको कभी सही होना ही नहीं पड़ता। आपको सिर्फ और सिर्फ 50 या 60% टाइम सही होना है और उस जगह सही होना है जहां पे आपके पैसे थोड़े से ज्यादा लगे हों। अब बोलोगे यार ये तो पॉसिबल ही नहीं है। मेरे भाई ये बिल्कुल पॉसिबल है। मिड कैप कैटेगरी के अंदर आप अच्छे स्टॉक ढूंढ सकते हो जो कि ग्रोइंग सेक्टर में आने वाले हैं, जो कि ग्रो करने वाले हैं। सेम चीज अगर आप सिर्फ और सिर्फ बैंकिंग स्टॉक्स के अंदर भी डालते हो अगले 15 से 20 साल के लिए, तो अगर इंडिया की इकोनॉमी ग्रो करती है तो आपका पैसा भी धीरे-धीरे करके ग्रो कर सकता है। मैं यहाँ पे इन्वेस्टिंग इन Mutual Fund नहीं कह रहा क्योंकि अगेन वहां पे सेम ही प्रॉब्लम दिखेगी 15 से 18, लेकिन अगर आप डायरेक्ट इन्वेस्टिंग करते हो, अपना पोर्टफोलियो खुद बनाते हो, तो वहां पे आप 20 से 22% तक भी खींच के ले जा सकते हो। तो जो भी इंसान Mutual Fund से वेल्दी बनना चाहता है डेफिनेटली आप वेल्दी बन सकते हो, उसमें दो राय नहीं है। लेकिन अगर आप डायरेक्ट इन्वेस्टिंग के अंदर जाते हो और आप 20 से 22% के रिटर्न निकाल के ला पाते हो, तो जो आपके रिटर्न है, जो आपकी मैच्योरिटी अमाउंट है, वो आपका एक्सपोनेंशियली बढ़ता हुआ दिखने वाला है। और लॉन्ग टर्म के अंदर जब आप 15 से 20 साल के अंदर इन्वेस्टिंग की बात करते हो तो जो आपका रिस्क है वो भी काफी हद तक कम होते जाता है। इसका मैं एक एग्जाम्पल देता हूं। अब मैं आपको सेम चीज स्क्रीन पे दिखा रहा हूं। यहाँ पे पंद्रह हजार रुपए इन्वेस्ट हो रहे हैं, 20 साल के लिए इन्वेस्ट हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हमने क्या बोला कि 20% के CAGR के आपने रिटर्न निकाल लिए हैं। क्या ये बहुत मुश्किल काम है? राकेश झुनझुनवाला कहते हैं कि आप किंग होते हो अगर आप 20% के CAGR निकाल लो, लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप एक अच्छी कंपनियां पिक करते हो तो लॉन्ग टर्म के अंदर आपकी ये निकलना थोड़े से आसान है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस कहता है, क्योंकि आपके पास 20 साल का टाइम है, थोड़ा बहुत आप समझोगे, थोड़ा बहुत मार्केट के बारे में सीखोगे, थोड़ा बहुत बाय सेल करोगे, तो आप इसको थोड़ा आसानी से निकाल करके लेके आ पाओगे। ऑब्वियसली ये बहुत आसान नहीं होने वाला, मुश्किल होगा, सीखना पड़ेगा, सिर्फ तब होगा। अब बात करते हैं कि क्या आप 22% अगर निकाल लेते हो because of any reason, आपको एक मल्टी बैगर स्टॉक मिल सकता है कि आपने एक मल्टी बैगर स्टॉक ढूंढ लिया गलती से, क्योंकि मल्टी बैगर स्टॉक गलती से मिलते, किसी को नहीं पता होता मल्टी बैगर कौन से हैं, लेकिन मल्टी बैगर Mutual Fund किसी को नहीं मिलते। Mutual Fund कभी भी मल्टी बैगर नहीं होता। मल्टी बैगर का मतलब है कि बहुत ही जल्दी वो कंपनी इतनी बड़ी हो गई कि आपने जो 1 लाख रुपए डाले थे वो 10 लाख रुपए में कन्वर्ट हो गए, because 10 गुना हो गई वो कंपनी, तो उसको हम मल्टी बैगर कहते हैं। अगर आप सिर्फ और सिर्फ 22% के आसपास के रिटर्न निकाल के ला पाते हो, वापस टॉपिक पे आते हैं, तो आपका जो पैसा बनने वाला है सेम ही जगह पे वो बनने वाला है 2 करोड़ रुपए का, बिना कुछ ज्यादा छेड़खानी करे हुए। तो मैं मान लेता हूं कि अगर आप बेस्ट के सिनेरियो में 19% के भी रिटर्न निकाल करके लेके आ पाए तो पंद्रह हजार रुपए की एसआईपी stock market में डायरेक्ट इन्वेस्टिंग में 20 साल तक ही इन्वेस्ट करना है और जो आपका पैसा है वो सेम लेवल पे आता हुआ मिलेगा। तो ये तीन ऑप्शन है आपके पास। पहला ऑप्शन है कि आपको टाइम ज्यादा स्पेंड करना है 2 करोड़ कमाने के लिए। दूसरा ऑप्शन है आपके पास कि आप टाइम ज्यादा स्पेंड नहीं करना चाहते, आप कहते हो कि भाई मैं अमाउंट बढ़ा सकता हूँ because मैं मेहनत कर सकता हूँ, तब भी आप 2 करोड़ के आसपास पहुंच सकते हो, इन्फ्लेशन एडजस्टेड रिटर्न है ये। और तीसरे के अंदर आप कहते हो कि भाई मैं टाइम भी नहीं बढ़ाना चाहता, मैं पैसा भी नहीं बढ़ाना चाहता, मैं अपनी स्किल को ही इस लेवल पे डेवलप कर लूंगा कि मैं पैसा बना लूं सेम अमाउंट के अंदर। तो ये तीन तरीके हैं कि आपको 2 करोड़ पे पहुंचना है, वो भी 15 लाख की इन्वेस्टिंग से, तो आप आसानी से पहुंच सकते हो।
और अगर आप चाहते हो अपने लिए वेल्थ बनाना, रियल टर्म में वेल्थ बनाना, तो ये चीज पॉसिबल है। डायरेक्ट इन्वेस्टिंग से थोड़ा ज्यादा आसान पॉसिबल है, क्योंकि वहां पे आपकी इंटेलिजेंस काम करती है, आपकी डिसीजन मेकिंग काम करती है। अगर आपको ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.